बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Let's Prepare. आज हम पढ़ेंगे SST यानी कि सेकेंडरी स्कूल टीचर की जो जॉब्स आई हैं Sindh Public Service Commission के थ्रू, उनके लिए साइंस के MCQs। और इस वीडियो में बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिज़िक्स के MCQs जो हैं डिस्कस किए गए हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस, इसको एंड तक लाजमी देखिएगा। और ये इस साइंस की सीरीज़ का चौथा पार्ट है। अगर आप में से किसी ने पहला तीन पार्ट नहीं देखे तो उसके लिंक्स जो हैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहीं से देख सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब लोगों को रिक्वेस्ट है कि अगर, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो let's begin. First MCQ, hydrocarbons which burn with smoky flame are called. Hydrocarbons जो कि बर्न होते हैं स्मोकी फ्लेम से, उनको क्या कहा जाता है? तो उनको एरोमेटिक कहा जाता है। Next one, according to Newton sound travel in air under the conditions of. Newton के अकॉर्डिंग uh, जो साउंड एयर में ट्रेवल करता है वो किस कंडीशन के अंडर ट्रेवल करता है? तो ये आइसोथर्मल कंडीशन के अंडर ट्रेवल करता है साउंड एयर में। Next one, double bond consist of. Double bond में क्या होता है? तो डबल बॉन्ड में one sigma and one pi bond, एक सिग्मा और एक पाई बॉन्ड होते हैं। Next one, compounds having same molecular molecular formula but differ in structural formula are called. Compounds जिसमें एक जैसे सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला हो लेकिन उसमें मुख्तलिफ स्ट्रक्चरल फार्मूला हो तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको आइसोमर कहा जाता है। Next one, organic compounds are soluble in. Organic compounds जो है ये किस में सॉल्यूबल हैं? तो ये नॉन पोलर सॉल्वेंट में सॉल्यूबल हैं। Next one, thermocouples convert. Thermocouples जो है ये uh, किस चीज़ को कन्वर्ट करते हैं? तो ये हीट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। Next one, the blue colour of sky is due to. Sky का जो ब्लू कलर नज़र आता है ये आ, किसकी वजह से नज़र आता है? तो ये स्कैटरिंग की वजह से नज़र आता है स्काई का blue colour. Next one, ribosomes were discovered by. Ribosome जो है ये किसने डिस्कवर किए थे? तो राइबोसोम्स पेलाडे ने डिस्कवर किए थे। इसका पूरा नाम है जॉर्ज ई जॉर्ज ई पेलाडे। और पेलाडे ने राइबोसोम्स जो है ये डिस्कवर किए थे 1955 में, 1955 में डिस्कवर किए थे ribosomes.
Next one, mitosis is divided into, mitosis जो है ये किसमें डिवाइडेड है? तो इसका जवाब होगा प्रोफेस, प्रोमेटाफेज, मेटाफेज और ऑल ऑफ ऑल ऑफ these इसका जवाब हो, जवाब होगा। बेसिकली माइटोसिस जो है ये पांच स्टेजेस में डिवाइडेड हैं। माइटोसिस पांच स्टेजेस में डिवाइडेड है, जिसमें प्रोफेज है और प्रोमेटाफेज है, मेटाफेज और उसके अलावा एनाफेज, एनाफेज और टेलोफेज। ये पांच स्टेजेस हैं जिसमें माइटोसिस जो है डिवाइडेड है। Next one, what is the percentage of water in brain cell? Brain cell में पानी का जो मिकदार है, परसेंटेज है, वो कितना है? तो ये 85% है ब्रेन में पानी का मिकदार। Question number 11, which compound contains benzene ring in their structure? वो कौन सा कंपाउंड है जिसमें जो कि बेंजीन रिंग कंटेन करता है उसके स्ट्रक्चर में? तो ये एरोमेटिक कंपाउंड है। Next one, the organic compounds having very high molecular weight are called. Organic compounds जिसमें ज़्यादा सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर वेट हो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको पॉलीमर्स कहा जाता है। Question number 13, which of the following materials is useful for making bulb filaments? Bulb filaments के बनाने के लिए कौन सा मटेरियल जो है यूज़ किया जाता है? तो ये टंगस्टन है जिसको यूज़ किया जाता है। एक बल्ब का जो फिलामेंट बनता है, ये जो रेड बल्ब होता है हंड्रेड वाट का, उसमें अंदर जो फिलामेंट लगा होता है ये टंगस्टन का बना होता है। Question number 14, electrical energy is measured in. Electrical energy को किसमें मेजर किया जाता है? तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किलो वाट आवर्स में मेजर किया जाता है, kilo watt hours K W H. Question number 15, a fuse is placed in series with the circuit to protect against. Fuse जो है ये सर्किट के साथ प्लेस किया जाता है तो ये किसके अगेंस्ट प्रोटेक्ट करता है? तो ये ओवर हीटिंग से प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करता है fuse. Question number 16, photo electric effect was given by. Photo electric effect जो है ये किसने दिया था? तो ये फोटो इलेक्ट्रिक जो इफेक्ट है इसको डिस्कवर किया था हर्ट्ज ने, Heinrich Rudolf Hertz. Heinrich Rudolf Hertz ने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट डिस्कवर किया था।
Question number 17, breakdown of large molecules into smaller ones utilizing water molecules is. Large जो मॉलिक्यूल्स हैं जो वो ब्रेक होके स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में हों और पानी का यूज़ करके, वाटर वाटर मॉलिक्यूल्स का यूज़ करके, तो उसको क्या कहा जाता है, वो क्या है कि ये हाइड्रोलाइसिस है। Question number 18, intake of liquid material balls by cell membrane is called. Liquid material जो सेल मेम्ब्रेन लेता है उसको क्या कहा जाता है, तो सेल का लिक्विड मटेरियल को लेने को पाइनोसाइटोसिस कहा जाता है, pinocytosis. Question number 19, bacteria which grow either in presence और एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। बैक्टीरिया जो कि ग्रो करते हैं ऑक्सीजन के होने या उसके बगैर, तो उनको क्या, वो कौन से बैक्टीरिया हैं, तो ये फैकल्टेटिव बैक्टीरिया है। Question number 20, according to Einstein light travels from one place to another place in the form of. Einstein के अकॉर्डिंग जो लाइट ट्रेवल करती है एक जगह से दूसरी जगह, वो किस फॉर्म में करती है, तो ये फोटॉन्स फॉर्म में करती है। Next one, which are the following is not conservative force. इनमें से कौन सा कंजर्वेटिव फोर्स नहीं है, तो ये फ्रिक्शन है जो कि कंजर्वेटिव फोर्स नहीं है। Question number 22, biomass can be converted into fuels by. Biomass जो है ये फ्यूल्स में कन्वर्ट जो होता है ये किस मेथड्स के थ्रू होता है, तो ये डायरेक्ट कंबस्चन और फर्मेंटेशन के मेथड के थ्रू होता है। और बायोमास क्या है, तो ये एक ऑर्गेनिक मटेरियल है जो कि प्लांट्स और एनिमल्स से लिया जाता है, biomass. Next one, which is not the heterocyclic compound. इनमें से कौन सा हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड नहीं है, तो ये एनिलीन है जो कि हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड नहीं है। Question number 24, during which process empty spaces between particles become minimum. किस प्रोसेस के दौरान जो खाली स्पेस होते हैं वो आ, आ, कम हो जाते हैं पार्टिकल्स के, के बिटवीन, तो ये कंडेंसेशन प्रोसेस के थ्रू होता है, के दौरान होता है condensation. Question number 25, rising of wetting liquid in capillary capillary tube is due to. Capillary tube में जो वेटिंग लिक्विड बढ़ता है ये किस वजह से बढ़ता है, तो ये एडेसिव फोर्स की वजह से बढ़ता है।
Next one, which of the following substances substance possess the highest elasticity. इनमें से uh, जो है uh, जो सब्सटेंसेस हैं किसमें सबसे ज़्यादा इलास्टिसिटी है? तो ये स्टील है जिसमें सबसे ज़्यादा इलास्टिसिटी है। Question number 27, which one is the best material for making connecting wires. इनमें से कौन सा मटेरियल बेस्ट है कनेक्टिंग वायर्स को बनाने के लिए? तो ये कॉपर है जो कि बेस्ट मटेरियल है कनेक्टिंग वायर्स को बनाने के लिए। Next one, how many spiracles are present in cockroach. Cockroach में कितने स्पाइरेकल्स होते हैं? तो उसमें 20 स्पाइरेकल्स होते हैं कॉकरोचेस में। Question number 29, an antibody is made up of how many polypeptide chains. एक जो एंटीबॉडी होती है ये uh, कितने पेप्टाइड चेन्स से, पॉलीपेप्टाइड चेन से बनी होती है? तो ये uh, चार पॉलीपेप्टाइड्स चेन्स से बनी होती है एक antibody. Question number 30, a completely filled band is called. जो कंप्लीटली जो फिल्ड बैंड होता है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कोर बैंड कहा जाता है। Thank you so much. I hope कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव भी लगा होगा। प्लीज़ इसे अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ जो भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके साथ उनके साथ लाजमी शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल Let's Prepare को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम।